हेलो दोस्तों, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने YouTube channel Maths By Abhinav Rajput में। सो, आज ना हम इंग्लिश की स्ट्रेटेजी के बारे में बात करेंगे कि मैंने ना आप लोगों को इससे पहले मैथ्स की स्ट्रेटेजी भी बता रखी है, वो आप स्ट्रेटेजी का जो प्लेलिस्ट है वहां जाके चेक कर सकते हो। तो बहुत बच्चे पूछ रहे थे कि सर इंग्लिश का, जीके का और रीजनिंग का भी ऐसे ही बता दो। तो फिलहाल मैं आज आपको इंग्लिश के लिए बता रहा हूं और आने वाले कुछ दिनों में आपको जीके और रीजनिंग का भी मैं बता दूंगा कि कहाँ से करना है। और क्योंकि रीजनिंग का जो पैटर्न चेंज हुआ है तो अब तैयारी का पैटर्न भी थोड़ा आपको चेंज करना पड़ेगा। तो उन सबको देखते हुए मैं आपको एक ऐसी स्ट्रेटेजी बताऊंगा जिससे आप इजीली जो नया बैंकिंग में जो नए नए क्वेश्चंस आए हैं एसएससी के सीजीएल में बैंकिंग वाले, वो आप टैकल कर पाओ। तो सबसे पहले ना जब हम इंग्लिश स्ट्रेटेजी के बारे में बात करेंगे तो मैंने ना तीन पोर्शन में डिवाइड किया है, वोकैब, रीडिंग और ग्रामर। तो मैं आपको बताऊंगा कि इन तीनों के लिए कौन कौन सी किताबें खरीदनी है आपको, या अगर किसी का फ्री पीडीएफ है तो वहां से भी आप कर सकते हो। और फिर हम बात करेंगे कि कैसे कैसे कितना कितना रोज करना है। तो पहले मैं आपको अपने बारे में बता दूं, मैंने ना एसएससी सीजीएल अप्रॉक्स चार बार निकाला है। इसके अलावा सीएचएसएल, बैंकिंग सारे एग्जाम्स निकाल रखे हैं मैंने, पीओ क्लर्क। तो आ, मैंने अच्छे से इस पे काम कर रखा है, तभी मैं आपको बता रहा हूं। और मैं था भी हिंदी मीडियम से, तो मैंने खुद ये सब फॉलो किया था। बिल्कुल ये समझ लो कि इंग्लिश की स्ट्रेटेजी बिल्कुल ये मेरी ही थी, ठीक है। उस समय हो सकता है कि कुछ किताबें नहीं थी, जैसे ये नियॉन पब्लिकेशन के बारे में उस समय मुझे नहीं पता था, अब पता है। तो पहले मैं किरण से करता था, तो अब हम दोनों को देखेंगे कि कैसे करना है। ये आप ये मान के चलो कि मेरी ही स्ट्रेटेजी है जो मैंने फॉलो किया था। तो हम स्टार्ट करते हैं वोकेबुलरी के साथ। देखो मैंने वोकैब के साथ क्यों स्टार्ट किया है, लोग ना एक्चुअली ग्रामर के साथ स्टार्ट करते हैं, मैंने वोकैब के साथ स्टार्ट किया है। वोकेबुलरी ना बहुत इंपॉर्टेंट है, और अगर आप पूरे एग्जाम में देखोगे ना, हर एग्जाम में अप्रॉक्स आप देखोगे कि 15 से 20 मार्क्स का ना आउट ऑफ 50, यानी कि 25 से 30% रोल वोकैब का है। और वोकेबुलरी में ना स्कोर करना इजी होता है। क्यों? क्योंकि ये ना आप सिंपल याद कर लो, हो जाएगा, और याद हो भी जाता है। तो देखो याद कैसे करना है आपको, तो मेनली दो किताब है जो आपको फॉलो करना है। एक है नियॉन पब्लिकेशन का, इसमें ना एक है आपको यहाँ पे मैं स्क्रीन पे लगा के दिखा दूंगा ये बुक। तो इन इस किताब में क्या है ना कि रूट वर्ड्स दे रखे हैं, तो आप रूट वर्ड्स वहां से डाउनलोड वहां से देख सकते हो। इस किताब का लिंक जो बाय लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, और फ्री पीडीएफ आपको मेरे चैनल में मिल जाएगा। यहां से ना आप रूट वर्ड्स याद कर लो कि कैसे कैसे लिंक होता है, कौन कौन सा वोकैब कहां से लिंक है। देन प्रैक्टिस के लिए क्या करो, आप किरण पब्लिकेशन पे चले जाओ, यहां से याद कर लिया। देन किरण पब्लिकेशन की जो बुक है, एक चैप्टर वाइज आप कह लो, अप्रॉक्स सत्रह हजार क्वेश्चन है इसमें, तो ये आप कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सारी प्रैक्टिस इसी किताब से हो जाती है। अगर ये किताब है आपके पास तो और कुछ खरीदने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो इससे आपको क्या करना है, दस साइनो रोज प्रैक्टिस करो, दस एंटोनियम्स रोज प्रैक्टिस करो, दस वन वर्ड, दस इडियम, रोज रोज बिल्कुल इसी तरीके से करते रहो। और कोशिश करना कि वीक में approx five days, minimum five days आप इसको फॉलो कर पाओ। सात में से पांच दिन तो होना ही चाहिए। यानी आप देखोगे कि हर वीक आपके ना अप्रॉक्स अगर 40-40 करते हो तो 200 वोकैब आप हर वीक तैयारी कर रहे हो। और साइनो और एंटो जो करोगे या वन वर्ड या इडियम्स करोगे ना, तो जो ऑप्शंस होते हैं ना उनको भी करना है। ये नहीं कि जो जैसे एक क्वेश्चन आया और उसका आंसर आपने टिक कर दिया सीधा, बचे हुए जो तीन ऑप्शंस है उसको भी अच्छे से देखना है कि उसका मतलब क्या है। ये करने में आपको ऑन एन एवरेज रोज मैं कह सकता हूं कि वन आवर के करीब आपको लग जाएगा। एक घंटे की प्रैक्टिस आपको रोज वोकेबलरी में आपको देना ही पड़ेगा। तो वोकैब आप यहां से कर सकते हो। अब बात आते हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। देखो बहुत लोग इंग्लिश मीडियम से होंगे जिनको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में प्रॉब्लम नहीं आती है, वो लोग इजीली क्लोज टेस्ट और जो पैसेज है उसको सॉल्व कर लेते हैं। लेकिन बहुत मेरे जैसे होते हैं जिनको बहुत प्रॉब्लम आती है इसमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में। हम लोग पैसेज तो कर लेते हैं लेकिन क्लोज टेस्ट में हमें बहुत दिक्कत आती है। तो बेसिकली आपको करना क्या है, अगेन नियॉन का ना एक क्लोज टेस्ट की किताब है, स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, बाय लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, किरण का भी मैं डाल दूंगा और इसका फ्री पीडीएफ आपको मेरे चैनल पे भी मिल जाएगा, तो वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। देन फिर आपको Kiran publication newspaper, sorry Kiran publication की भी किताब, जो यही वाली बुक है, अलग से किताब नहीं है, वही किताब है। इससे ना आपको 20 पैसेज रोज प्रैक्टिस करना है, क्लोज टेस्ट रोज 20 नियॉन क्लोज टेस्ट वाली बुक से करनी है और पैसेज आपको किरण पब्लिकेशन से करना है। जब आप नियॉन का खत्म कर लो फिर सीधे किरण पे आ जाना। किरण में ज्यादा क्वेश्चंस है तो आपको और वाइडर एरिया मिलेगा आपको पढ़ने के लिए, और ज्यादा क्वेश्चंस मिल जाएंगे प्रैक्टिस के लिए। बट ये जरूर कर, कर लेना, इसमें ना एक्चुअली जितने भी एसएससी वगैरह में जो एग्जाम्स में आए हुए हैं उन्होंने वो कर रखा है और जो पिछले कुछ सालों में आया है उस पर ज्यादा तवज्जो दिया है। तो ये आप अगर हार्ड कॉपी परचेज कर पाओ तो ठीक है, वरना पीडीएफ तो आपको मेरे चैनल पे मिल ही जाएगा। देन अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ सकते हो, देखो न्यूज़पेपर किनके लिए है, ये उनके लिए नहीं है जो 2023 में तैयारी कर रहे हैं। देखो वो न्यूज़पेपर अभी पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो कोई बेनिफिट नहीं होगा। तो आपको क्या करना है, बेसिकली 2024 के लिए जो तैयारी कर रहे हैं, आप में से कई होंगे जो अभी बिल्कुल ग्रेजुएशन उन्होंने कंप्लीट ही किया या इस साल करेंगे, तो उनके लिए ये बेस्ट है, न्यूज़पेपर की हैबिट डाल लो। अगर आपने न्यूज़पेपर की हैबिट अभी से डाल दी ना तो आने वाले दिनों में ना आपको ना क्लोज टेस्ट की प्रैक्टिस की जरूरत पड़ेगी ना पैसेज की, आप इजीली कर लोगे। तो बहुत जरूरी है, लेकिन ये उनके लिए है जिनके पास कम से कम 8 से 10 महीना है। Newspaper will take your time. Newspaper ऐसा नहीं है कि आज करने बैठोगे, आपको 2-3 महीने तो लग जाते हैं न्यूज़पेपर पढ़ने में। तो यहां से आप रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की तैयारी कर सकते हो। और आ, मैं श्योर करता हूं कि अगर आप ये दोनों कर लेते हो तो आपके ना 70% 60% आप इन्हीं दोनों से एक स्कोर कर लोगे। 60 टू 70% आप यहीं से कर सकते हो, 60 टू 70% बहुत है। अब आ जाते हैं ग्रामर के लिए। देखो ग्रामर के लिए मार्केट में कई सारी किताब है, एसपी बख्शी है, देन मास्टरपीस है जो क्रिस्टोफर फोनिक्स सर की है। लेकिन जो मार्केट में सबसे ज्यादा एसएससी के लिए चलती है ना वो है plinth to Paramount, basically Neetu Singh जो केडी कैंपस की ऑनर भी है। बहुत अच्छी किताब है, बहुत अच्छी किताब है, ये बाइलिंगुअल भी है और इंग्लिश में भी है। आपको जो सूटेबल है वो ले लेना। आपको करना क्या है, प्लिंथ टू पैरामाउंट से हर तीन से चार दिन में ना एक चैप्टर खत्म कर लेना है। कोशिश करो फोर डेज में हो जाए, उससे ज्यादा अगर लग रहा है तो कोई इश्यू नहीं है, बट चार दिन का आप अपने आप को टारगेट करो। अगेन अगर आप रोज वन आवर दे देते हो इसको, और इसको भी आपको वन आवर ही देना है, ये तो हालांकि अगर आप सीधा प्रैक्टिस करोगे तो ये थर्टी मिनट्स भी सफिशियंट है, तो तीस मिनट आपको इसको देना है, वन आवर अप्रोक्स आपको ये देना है। तो हर चार दिन में एक चैप्टर करो इस किताब से। ये सेल्फ स्टडी के लिए ही है, ध्यान रखना, इसके लिए आपको किसी कोचिंग की जरूरत नहीं है। और मैं आपको लिख के दे देता हूँ, English is the only subject जिसको कोई नहीं पढ़ा सकता। इसीलिए ना आप देख, देखते होंगे मार्केट में मैथ्स के बहुत बड़े-बड़े टीचर है, लेकिन इंग्लिश के लिए ना गिने चुने हैं। क्यों? क्योंकि सिंपल सी बात है कि इंग्लिश को ना सिखाया नहीं जा सकता। इंग्लिश एक लैंग्वेज है, आपको ना इंटरेस्ट बिल्ड करना होगा, आपको उनके रूट वर्ड्स पे जाना पड़ेगा कि क्या है कैसे है, तभी आप समझ पाओगे, अदरवाइज ये डिफिकल्ट होगा। तो इसमें ना सबसे ज्यादा सेल्फ स्टडी की जरूरत पड़ती है। तो इंग्लिश, इसीलिए उसके लिए ना ये किताब बेस्ट है, जो प्लिंथ टू पैरामाउंट है नीतू सिंह। यहां से आप क्वेश्चंस करो, इस चैप्टर, इस बुक के एंड में आपको क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे, वो भी करना। हर चैप्टर के एंड में कुछ एमसीक्यूज होंगे। देन फिर ना आपको एरर, सेंटेंस इंप्रूवमेंट्स, इन सब की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। एरर हो गया, सेंटेंस इंप्रूवमेंट्स हो गए, इन सब की प्रैक्टिस आप किरण पब्लिकेशन से कर सकते हो। अगेन ये सेम बुक है, मैं इन तीनों के लिए जो मैंने बोला था किरण पब्लिकेशन चैप्टर वाइज, वो सेम बुक है। तो यहां से आप प्रैक्टिस कर सकते हो। हर रोज सिंपल आपको कुछ नहीं करना, चैप्टर आपने खत्म किया, जो ये वाली किताब है ना उससे आप अपने आप को रोज टारगेट दे के रखना कि मुझे कम से कम रोज दस एरर करना है और दस सेंटेंस इंप्रूवमेंट करना है। ये नहीं कि अपने आप को पच्चीस टारगेट दे दिया, तीस दे दिया, पचास दे दिया। भाई देखो, टारगेट ना ऐसा दो जो इजीली अचीव हो सके, जो इजीली अचीव हो सके। इससे क्या होगा ना, पढ़ाई में मन बना रहेगा। अगर आपने टारगेट जरूरत से ज्यादा दे दिया खुद को, तो आप क्या करोगे ना, उसको मिस करोगे। और जब आप मिस करोगे ना, फिर इवनिंग में ना आपके पास एक एक्सक्यूज तैयार रहेगा कि भैया मैंने तो अपने आप को टारगेट ही इतना ज्यादा दिया था कि जो पूरा करना बहुत मुश्किल था। तो वो एक्सक्यूज बिल्कुल भी मत रखो। सिंपल सी बात है, अगर मान लो सौ काम है, आपको लग रहा है कि आप सत्तर पर डे कर ही सकते हो आराम से, तो अपने आप को पैंसठ का टारगेट दो, ओके। लेकिन ध्यान रखना यहां फिर मैटर करेगा कंसिस्टेंसी। अगर आप कंसिस्टेंट रहते हो तो ही ये काम करेगा, ठीक है। अब सत्तर की आपकी कैपेसिटी है, सौ की प्रैक्टिस करोगे, दो दिन करोगे, पांच दिन बैठे रह जाओगे। ये प्रैक्टिकली बता रहा हूं मैं, ये प्रैक्टिकल है बिल्कुल। आपको बहुत लोग बोलेंगे कि बाईस घंटे पढ़ो, चौबीस घंटे पढ़ो, बीस घंटे पढ़ो, अठारह घंटे पढ़ो। मैं कहता हूं आप सिक्स टू एट आवर्स पढ़ो, छह महीने तक पढ़ो, देखो कोई सी भी नौकरी लग जाएगी। लेकिन अपने आप को प्रॉमिस करो कि अनलेस एंड अनटिल की कोई बहुत बड़ा फेस्टिवल हो, आपके बहुत क्लोज फ्रेंड की शादी हो, तब तक आपको ये छोड़ना नहीं है। तो कंसिस्टेंसी इज द की, रोज आपको करना है। और रोज करने के लिए आपको सिंपल सी बात है, अपने आप को ऐसा टारगेट सेट करना होगा जो अचीवेबल हो। तो कुल मिला के अगर आप इस तरीके से करते हो तो आपकी इंग्लिश में अच्छी तैयारी हो जाएगी। और मैं बता रहा हूं इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्री में ये फिफ्टी मार्क्स दिलवाएगा और मेंस में आपको ये वन थर्टी फाइव दिलवाएगा। तो आउट ऑफ थ्री नाइंटी आप देख सकते हो 135 का सिर्फ इंग्लिश है, अप्रॉक्स 30% का रोल है, 30% का रोल आप समझ सकते हो कि सिर्फ इंग्लिश है, तो आप इसको बिल्कुल इग्नोर नहीं कर सकते हो। और मैंने जो जो ये तरीका बताया आप इसको फॉलो करो, 2 महीने 3 महीने आप फॉलो करो, आप नीचे इसी वीडियो के नीचे आके ना आप थैंक यू बोलोगे कि सर आपने ऐसे ऐसे बताया था, बट इसको फॉलो करना है। इसको फॉलो करना इतना आसान भी नहीं रहेगा क्योंकि रेगुलर करना है, तो आप इसे करो। किताब का लिंक मैंने ग्रुप, अ, नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, अगर फिर भी आपको ना मिले तो आप मुझे मेरे Telegram channel पे Maths By Abhinav Rajput, ध्यान रखना Maths By Abhinav Rajput, यहाँ आपको ना फ्री, अ, पीडीएफ वगैरह मिलता रहता है, तो आप ये ज्वाइन जरूर कर लो, Maths By Abhinav Rajput. सारे पीडीएफ आपको यहीं से मिलेंगे। और आने वाले दिनों में हम लोग मैथ्स की फ्री क्लासेस भी स्टार्ट करने वाले हैं। अप्रैल टेंथ में अभी मान के चल रहा हूँ, 10 अप्रैल के अप्रॉक्स आपकी ये क्लासेस स्टार्ट होगी, तो बिल्कुल उसके लिए तैयार रहो। अ, टाइमिंग वगैरह मैं आने वाले दिनों में आपको बता दूंगा। तो Thank you so much, आज के सेशन में इतना ही था, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहो।